लीजिए सुनिए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के लिखे उपन्यास। भक्त ध्रुव का पंचम परिच्छेद, भक्ति पथ के पथिक ध्रुव, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। घोर स्तब्धता दसों दिशाओं में फैली हुई थी। हवा भी धीरे धीरे बहुत डरी हुई सी पृथ्वी के वक्षस्थल पर प्रवाहित हो रही थी। उसे शांति भंग की आशंका थी। तारे इस मौन राज्य के संतरियों की तरह आकाश में सजग रहकर पहरा दे रहे थे। दानवाकार जंगल के बड़े बड़े पेड़ रात्रि के शासन भय से मानो चुपचाप एक दूसरे से अपने कर्तव्य का निर्णय करा रहे थे। रह रहकर निशाचर जीवों की आवाज़ उनके हृदय को कुछ साहस दे रही थी। जुगनुओं के क्षणिक प्रकाश में परिचित हो जाने के भय से वे मानो अंधकार के हृदय में और छिप जाते थे। दूर से जब तब आती हुई पपीहे की पुकार स्वर की सीमा तक निस्तब्धता को कुछ चंचल करके उसे और शांत कर देती थी। इसके स्वर का विराम शांति के अगाध समुद्र में डूब जाता था। दिन भर के थके हुए जीव जीवन के स्वप्न लोक में अपनी अधूरी लालसाएँ चरितार्थ कर रहे थे। सुखी मनुष्य शांति के स्वागत के लिए अपने सर्वस्व को त्याग कर, धन, जन, गृह, ऐश्वर्य सब कुछ छोड़कर सर्वस्व भूलकर निद्रा के अंधकारमय दुर्ग में प्रवेश कर चुके थे। इंद्रिय सुख जिस प्यारी देह की बदौलत उन्हें मिला करता था, शांति के लालच ने उनसे उसका भी त्याग करा दिया था। वो देह बिस्तर पर शिथिल वस्त्र की तरह पड़ी हुई थी। दिन भर के चंचल संसार में शांति साधना में बाधाएँ झेलते हुए रात को अवसर पा एकाग्र चित्त से योगी शांति की सच्चिदानंद मूर्ति का ध्यान कर रहा था। निशाचर जीव, चोर डाकू, जुआड़ी और लंपट इस निस्तब्धता में अपनी पैशाचिक कीर्ति फैला रहे थे। आसव प्रमत्तांगना वारांगनाएँ विभ्रम भाव से शैया पर पड़ी हुई नैश अत्याचार का प्रत्यक्ष उदाहरण दे रही थीं। बड़े बड़े नगरों और जनपदों में मनुष्य रूपी पिशाचों का अत्याचार था और अरण्यों में हिंसक जंतु अपनी जिघांसा वृत्ति चरितार्थ कर रहे थे। परंतु ये इतना भी अत्याचार शांतिमयी रात्रि के उदार हृदय को चंचल नहीं कर रहा था। ये उसके अंग में चंद्रमा में कलंक की तरह था। इससे उसकी शोभा ही बढ़ती थी।
गहन अरण्य के एक ओर चिंता में डूबा हुआ एक बालक मन ही मन अपने भविष्य की चिंता कर रहा है। वो मनुष्य है, मनुष्य का हक लेकर पैदा हुआ है, मनुष्य से मनुष्योचित व्यवहार की आशा रखता है। मनुष्यों की संपूर्ण वृत्तियाँ उसके अंदर भी विराजमान हैं, चाहे उनका रूप बहुत क्षुद्र ही क्यों न हो, चाहे अनुकूल अवस्था के अभाव से अब तक उनकी अंकुरित दशा भी विपरीत ही क्यों न हो, वे बीज रूप में ही क्यों न हो। तिरस्कार, घृणा, अपमान, अत्याचार, निर्यातन, इस पाश्विक प्रवृत्तियों के विरोध के लिए आज उसके खून का हर एक बूंद तीव्र गति से उसे कार्य तत्पर कर रहा है। बालक सोच रहा है इस अत्याचार का उपाय। चिरकाल से मनुष्य जाति मनुष्य जाति पर जो अत्याचार करती चली आ रही है, इसका कारण साथ ही इसका प्रतिशोध भी। वो अत्याचार सहने के लिए नहीं आया। राजा को ऐश्वर्य के साथ परम सुंदर सुसंगठित स्वरूप देते हुए विधाता को जितनी चित्रण कुशलता दिखानी पड़ती है, उतनी ही दरिद्र को दीनहीन और निराश्रय करके चित्रण करते हुए भी। सौंदर्य, ऐश्वर्य, विभूति, पूर्णता एक उच्च वंश में, एक सम्राट में जितनी है, उतना ही ऐश्वर्य, उतनी ही विभूति, उतना ही सौंदर्य और उतनी ही पूर्णता एक भिक्षुक में भी है। दोनों के रूप भी वस्तुतः एक ही ठहरेंगे। सम्राट के लिए प्राप्ति की पूर्णता का भाव सौंदर्य है, तो भिक्षुक के भीतर कुछ नहीं की पूर्णता और अभाव का सौंदर्य है। दोनों भरे पूरे हैं अपने अपने सौंदर्य की सृष्टि से, अपने अपने विलास की कमनीयता से। फिर एक दूसरे का इतना अनादर क्यों करता है? एक दूसरे के खून का प्यासा क्यों बना रहता है? एक दूसरे की लाश पर अपनी विभूति क्यों दिखलाना चाहता है? बालक यही सोच रहा है। उसके हृदय में तीव्र जिज्ञासा जगी हुई है और वो इसी दर्द की दवा के लिए व्याकुल हो रहा है। उपाय उसकी माता ने बतलाया तो, पर उस ईश्वर का पता क्या है? कहाँ जाया जाए तो उससे मुलाकात हो और सृष्टि की इस नृशंस लीला पर वो प्रश्न करे। ध्रुव के हृदय में जहाँ अत्याचारी संसार का घोर विरोध भरा हुआ था, वहाँ मनुष्यों के प्रति सहानुभूति का महासागर उमड़ रहा था। जरा सा बालक भाव की प्रशस्ति उर्मियों पर तिनके की तरह बह रहा था। प्रतिकार के लिए उसने निश्चय कर लिया कि मैं उस ईश्वर को अवश्य खोजूँगा, उससे अवश्य मिलूँगा और इस नरक से भी बढ़े हुए संसार के आगे आज तक रहते हुए भी जिस प्रश्न की मीमांसा नहीं हो सकी, उसे हल करके दिखलाऊँगा।
परंतु घर पर माता की स्नेह गोद में अगर सुख के चुम्बनों में भूल रहा तो समय मेरे संकल्प को अवश्य भुला देगा। माता की ममता मेरी दृढ़ता को परास्त कर देगी। एक बार सहकर, दो बार सहकर सहने की मुझे आदत पड़ जाएगी। संभव है कि फिर इस अन्वेषण से मन हट जाए। ऐसा हरगिज न होगा। मुझे आज ही और इसी समय से अपने प्रश्न के उत्तर के लिए तैयार हो जाना चाहिए। ध्रुव ने मकान छोड़ दिया। माता की गोद का लाल, चिरदुखनी के अंचल का हीरा, उसे स्वप्न राज्य में कुछ देर के लिए अपना दुख भूली हुई देख अपना प्रकाश लेकर वहाँ से चल दिया। माता को एक दूसरा मधुरतर प्रकाश देने का दृढ़ संकल्प करके अरण्य भूमि की नैश निस्तब्धता के भीतर से अपने विचारों का दृढ़ बालक ध्रुव परमात्मा की खोज के लिए चल दिया। न शंका है, न विक्षेप। देह की कोई सुध नहीं, चित्त परमात्मा में लगा हुआ है, हृदय आशा से भरा हुआ है, मन संकल्प की दृढ़ता से अविचल। जंगल से बाहर निकलने की कुल पगडंडियों से बाल्य क्रीड़ा करते हुए ध्रुव के चंचल चरण परिचित हो चुके थे। बालक चुपचाप तपोवन पार कर गया। सामने दूर तक फैला हुआ मैदान मिला। एक पगडंडी उसके बीच से गई थी। ध्रुव चलने लगे। उनका प्रश्न दुरूह और महान था। उधर परमात्मा भी असीम, अनन्य और महान थे। ध्रुव का धैर्य और साहस भी असीम और महान था। इधर मार्ग भी अज्ञात दूर तक फैला हुआ असीम और महान हो रहा था। क्षुद्र थी केवल उनकी देह, परंतु उस बूंद में सागर भरा हुआ था। ध्रुव अपनी धुन में रास्ता पार करते जा रहे थे। आज तक तपोवन की सीमा तक ही उनका परिचित संसार था। कभी दूर तक चले न थे, चलने की उम्र भी न थी। जंगल से बाहर निकलकर खुले मैदान में कुछ दूर जाते ही जाते उषा की ललाई पूर्व के आकाश में फैलने लगी। धीरे धीरे उसकी गोद में सूर्य भी दिखाई पड़े। रात के विश्राम का अंत हो गया। जीवों की आँख खुल गई। जीवन में नई स्फूर्ति का संचार होने लगा। उधर पर्ण कुटीर में रानी सुनीति भी जगी। उनकी चिर सहचरी दासी मधुमती उनसे कुछ पहले ही उठी थी। रानी ने फूस की सथरी पर ध्रुव को न देखा तो चित्त एकाएक चंचल हो उठा। दासी से पूछा, वो ध्रुव का हाल न बता सकी। धैर्य का बाँध टूट गया। पिछले दिन ध्रुव से जैसी बातचीत हुई थी, उससे माता के हृदय में बच्चे के लिए तरह तरह की शंकाएँ उठने लगी। दासी के भी होश उड़ गए। दोनों दौड़ी हुई ऋषि पत्नियों के पास गईं। उनसे ध्रुव का पता पूछा, परंतु वहाँ ध्रुव गए ही न थे। कोई क्या कहती? तपोवन भर में खलबली मच गई। सबको मालूम हो गया कि कल रात से ध्रुव गायब है। ध्रुव के साथ ही बालकों ने जंगल भर की खाक छान डाली, पर कहीं पता न चला। रानी सुनीति सिर पीट कर रोने लगी।
मुनि पत्नियाँ भी ध्रुव के लिए विलाप करने लगीं। दासी दौड़ी हुई राजधानी में महाराज को खबर देने चली गई। बालक चारों ओर तलाश कर हार गए। रानी का इकलौता लाल गोद से उठ गया। उसके सिर पर दुख का पहाड़ टूट पड़ा। रोती हुई अपने भाग्य को कोसने लगी। हे परमात्मा, ये क्या तुम घाव पर घाव कर रहे हो? मेरा लाल, मेरी गोदी का खिलौना, मेरी आंख की पुतली, मुझ अनाथ दुखनी का सहारा कहाँ चला गया? भगवान, तुम बड़े दयालु हो, दया के सागर। संसार तुम्हारे गुण गाता है, बड़े बड़े मनीषी तुम्हारी कृपा का प्रचार करते हैं, परंतु आज मेरे ऊपर तुम्हारी कृपा क्यों नहीं होती? भगवान, क्या तुम भी गरीबों को ही मारते हो? क्या पिसे हुओं पर तुम भी पत्थर फेंकते हो? क्या कुचले हुए को तुम भी रौंदते हो? मुझ दुखनी को तुम्ही ने वो भीख दी थी भगवान, देकर क्या तुम भी लौटा लेते हो? नहीं, तुम इतने निष्ठुर कदापि न होगे, इतने निर्दय कभी न होगे। तो दे दो मेरा लाल जहां हो मुझे ला दो, मेरी गोद सूनी न करो प्रभु। मेरा दुख तुम जानते हो, खूब जानते हो। तुम अंतर्यामी जो हो तो फिर क्यों मुझे रुला रहे हो? तुम्हें दया नहीं आती? भगवान, अबला को मारकर तुम वीर न कहलाओगे, नन्हे से बच्चे को छीन कर तुम शूर न हो जाओगे। लादो कहाँ है मेरा लाल? अरे तुम इतने निर्दय हो। मैं महारानी थी, मुझे तुमने भिखारिन बना दी। क्या मैंने कोई कसूर किया था? क्या तुम्हारी पूजा में कभी कोई त्रुटि हो गई थी? फिर तुम क्षमा निधान कैसे हो? सच कहती हूं, अगर मेरा लाल मुझे न मिला तो मैं तुम्हें शाप दूंगी। क्या तुम शाप से नहीं डरते? नहीं, डरना होगा। बड़ा कठोर शाप दूंगी, चैन न पाओगे। नहीं तो मेरा लाल मुझे फेर दो, फेर दो, फेर दो। कहाँ गया वो? कोई उठा तो नहीं ले गया, किसी ने मार तो नहीं डाला? आह, तुम ले आओ, वो जहां हो वहां से ले आओ। यमलोक, क्या वहां तुम्हारी पैठ नहीं है? मेरे साथ छल कपट न करो, वो भी तो तुम्हारा ही बनाया हुआ है। लाओ, वहां से भी ले आओ। हाय लाल, कहाँ चले गए तुम? मुझे अकेली छोड़कर चले गए। अरे अम्मा की याद न आई तुम्हें? रानी बिल्कुल पगली सी हो गई। पुत्र को ही देखकर वे जीती थी। दुख के महासागर में वही उनका अवलंब था। उसे देखकर ही अपने दुख को भूली हुई थी। मुनि पत्नियां भी ध्रुव को जी से प्यार करती थीं। उनके हृदय में भी ध्रुव के लिए करुणा की धारा बह रही थी। परंतु उस समय उन्होंने अपने को संभाला, रानी को धैर्य देने लगी। ध्रुव के लिए उन्हें बहुत समझाया कि हताश न हो, वो कहीं न जाएगा।
उसके लिए भय क्या है? ऋषियों की बात टल नहीं सकती। ध्रुव को वे बड़ी उच्च दृष्टि से देखते हैं। ध्रुव को संसार में परमात्मा की महान कीर्ति फैलाने के लिए आया हुआ महापुरुष बतलाते हैं। उनकी बात पर विश्वास करो। इतनी अधीरता दुर्बलता की सूचक है। ध्रुव के लिए सब तरह के भय को हृदय से दूर कर दो। वो जहाँ होगा आनंद से ही होगा। उधर दासी मधुमती के मुख से ध्रुव के गायब हो जाने की खबर महाराज उत्तानपाद को मिली। आग की तरह खबर तमाम राजधानी में फैल गई। महाराज तो कलेजा थाम कर ही रह गए। पुत्र के अदर्शन का शोक उनके लिए असह्य हो गया। उधर मंत्रियों ने भी समाचार सुना। उन लोगों ने अनुमान लगाया कि यहाँ से रानी के द्वारा तिरस्कार किए जाने के कारण संभव है कि ध्रुव को आत्मग्लानि हुई हो और इसलिए वे अपनी कुटिया छोड़कर कहीं चले गए हों। इस अनुमान पर मंत्रियों को विश्वास हो गया। उन्होंने समागत दासी से पूछा तो मालूम हुआ कि यहाँ के तिरस्कार और रानी के द्वारा किए गए अपमान की बातें अपनी माता से उन्होंने कही थीं। माता ने इसके उत्तर में कहा था कि परमात्मा के हाथ इसका प्रतिकार है। वे चाहें तो इससे बड़ा कोई राज्य तुम्हें दे सकते हैं। दासी के मुख से ध्रुव के संबंध की ये बातें सुनकर मंत्रियों को अपने अनुमान पर विश्वास हो गया। वे राजा के पास इसके प्रतिकार के लिए गए। राजा अगर ध्रुव की कुछ सहायता करें, यदि उनकी माता के भोजन वस्त्र का दुख दूर करें तो संभव है कि ध्रुव का पता लग जाने पर उन्हें मना लिया जाए। मंत्रिमंडल महाराज के पास पहुँचा। राजा उदास भाव से बैठे हुए थे। मंत्रियों ने प्रणाम किया। राजा चुपचाप बैठे ही रहे। प्रणाम करने पर भी मंत्रियों से कोई बातचीत न की। मंत्रियों को महाराज के मन की अवस्था मालूम हो गई। विनयपूर्वक महाराज से मंत्रियों ने कहा, राजन, ध्रुव का पता लगाया जाए तो लग सकता है, क्योंकि दासी के मुख से उनके जहाँ तक समाचार विदित हो सके हैं, उनसे मालूम होता है कि वे यहाँ अपमानित होने के कारण ही क्षोभ में आकर कहीं चले गए होंगे। अगर उनकी और महारानी सुनीति जी के लिए भोजन वस्त्र का कोई उत्तम प्रबंध कर दिया जाए तो आशा है कि वे लौट आवें। महाराज को मंत्रियों का प्रस्ताव बहुत पसंद आया। उन्होंने कहा, ठीक है, दोनों वक्त दो सेर आटा और वस्त्र उनको मिलता रहेगा। वे नाराज होकर कहीं चले गए हों तो उन्हें बुलवा लीजिए। मंत्रिमंडल ने महाराज को प्रणाम कर ध्रुव की खोज करने के लिए चारों ओर दूत भेजे। बात की बात में सारे राज्य में खबर फैल गई। दूत भी बड़ी चौकसी से ध्रुव को खोज रहे थे। बहुत शीघ्र ही ध्रुव का पता लग गया। दूतों ने राह में उनसे प्रार्थना की कि अब रुक जाएँ, जब तक महाराज के पास से कोई खबर न आ जाए। दूत की बात सुनकर ध्रुव वहीं रुक गए। एक आदमी उनके पास बैठा रहा और लोग राजधानी को खबर देने के लिए लौट आए।
पहले मंत्री को समाचार दिया गया। ध्रुव के मिल जाने के संवाद से वे बहुत प्रसन्न हुए। दूतों को बड़ा इनाम दिया। फिर वे अपने सहायक मंत्रियों को साथ लेकर राजा के पास गए। ध्रुव के मिल जाने का संवाद पा महाराज के तो आनंद का ठिकाना ही न रहा। उन्होंने कहा अच्छा हुआ, रानी सुनीति को ध्रुव के बिना बड़ा दुख हो रहा होगा। जिस तरह हो ध्रुव को मनाकर सुनीति के पास छोड़ आइए। मंत्री प्रणाम कर लौट आए। दूतों को बुलाकर कहा कि ध्रुव से जाकर कहो, महाराज ने तुमको दो सेर आटा और वस्त्र देना मंजूर किया है, आप अपनी माता के पास लौट जाएँ। राजा की आज्ञा ध्रुव के पास पहुंचकर दूतों ने सुनाई। नम्रतापूर्वक ध्रुव ने कहा, भाई, महाराज से मेरा प्रणाम कहना। मुझे अब उनकी कृपा की आवश्यकता नहीं है। मुझे कृपा के आगार परमात्मा की ही कृपा चाहिए। वे मुझ पर दया भाव रखें और मेरी माता पर उनकी जैसी कृपा है, वो मैं प्रत्यक्ष देख चुका हूँ। मुझे अब किसी दूसरे का भरोसा नहीं रहा। दूत लौट आए। मंत्री से ध्रुव का सब हाल कहा। ध्रुव की बातें सुनकर मंत्री के तो होश उड़ गए। इतनी दृढ़ बात उन्होंने कभी न सुनी थी। महाराज के पास जाकर उन्होंने ध्रुव की बातें सुनाई। महाराज भी दंग रह गए। बालक आज परमात्मा के पास अपनी फरियाद लेकर जा रहा है। सोचते ही बदन कांपा, अंग अंग में भय समा गया, जैसे ध्रुव के साथ उन्होंने कोई बड़ा अन्याय किया हो। उनकी अंतरात्मा बड़े ऊँचे शब्दों में उनके अंदर पुकार पुकार कर कहने लगी, तुम दोषी हो, परमात्मा तुम्हें दंड देंगे। तुमने बालक के साथ, उसकी माता के साथ करोड़ों मनुष्यों के नायक राजा होकर घोर अन्याय किया है। उनके प्रति घोर अविचार किया गया है। परमात्मा तुम्हें इसके बदले अवश्य दंड देंगे। राजा का चेहरा उतर गया। उन्हें विश्वास हो गया कि वे दोषी हैं। उन्होंने मंत्री से कहा, ध्रुव को अवश्य लौटा लाओ। कहो, उसका हिस्सा आधा राज्य उसे दिया जाएगा, वो लौट आए। मंत्री ने फिर दूत भेजा। आधा राज्य देने के कौल पर ध्रुव को लौटा लाने के लिए कह दिया। दूत को जैसा कहने के लिए कहा था, ध्रुव के पास जाकर उसने उसी तरह आधा राज्य देने का समाचार सुना दिया। ध्रुव बड़े चकित हुए। सोचा, परमात्मा की कृपा तो यहीं प्रत्यक्ष हो गई। अभी परमात्मा के दर्शन भी नहीं हुए और आधा राज्य मिलने लगा। उनके दर्शन से न जाने मुझे कितना बड़ा लाभ हो। मुझे ये अवसर कभी न चूकना चाहिए। दूत को पास बुला, बड़े मधुर शब्दों में उसे समझाते हुए ध्रुव ने कहा, दूत, महाराज की उदारता के लिए मैं उनका चिरकृतज्ञ रहूँगा, पर उनसे कहना कि ये सब मैं परमात्मा की ही कृपा समझता हूँ। जिनका नाम लेकर बाहर निकलने के साथ मुझे आधा राज्य मिलने लगा, उनसे साक्षात्कार होने पर अवश्य ही मुझे इससे बढ़कर लाभ होगा। इसलिए मैं अब परमात्मा से मिलकर ही अपने भाग्य की परीक्षा करूँगा। मेरी दुखनी माता से मेरा प्रणाम कहना और कहना कि ध्रुव तुम्हारी ही आज्ञा से परमात्मा से मिलने जा रहा है। उसके लिए कोई चिंता न करो, परमात्मा सदा उसकी रक्षा करेंगे।
इतना कहकर सिर झुका मन ही मन परमेश्वर की कृपा पर विचार करते हुए ध्रुव आगे बढ़े। दूत लाचार होकर लौट आए। मंत्री को खबर दी, सब समाचार सुनाया। मंत्री दंग रह गए। त्याग की महत्ता के सामने आप ही आप उनका मस्तक अवनत हो गया। मन ही मन ध्रुव को उन्होंने प्रणाम किया, फिर महाराज के पास गए। ध्रुव के आधा राज्य पाने पर भी न लौटने का समाचार सुन महाराज को बड़ा आश्चर्य हुआ। इतना बड़ा त्याग अपने जीवन में उन्होंने कभी न देखा था। ध्रुव के त्याग से उनकी बुद्धि भी ठिकाने आ गई। वे संभल गए, परलोक की याद आई, बुरी लतें छूटने लगीं, भोग से चित्त हट गया, कर्म की प्रवृत्ति बढ़ने लगी, राज्य का प्रबंध अच्छी तरह होने लगा, प्रजा भी पहले से सुखी रहने लगी। ये खबर महारानी सुनीति के पास भी पहुँची। पुत्र के त्याग का आदर्श देखकर स्नेह के कारण पैदा हुआ उनका मोह जाता रहा। त्याग के प्रभाव ने उनमें ज्ञान की ज्योति फैला दी। उन्हें नश्वर और अविनश्वर का बोध हो गया। जितने कष्टों का सामना अब तक वे करती आई थी, वे सब पुत्र के आदर्श से उन्हें बहुत ही तुच्छ जचने लगे। भोग वासना की रही सही इच्छा को भी हृदय से निकाल देने का आग्रह बढ़ा। मन तपश्चर्या की ओर झुका। पुत्र को परमात्मा के चरणों में समर्पित करने का एक अज्ञात गर्व सा होने लगा। सबसे बड़े कार्य को पूर्णतया सफल कर सकने के कारण माता की अंतरात्मा में एक प्रकार की शक्ति आने लगी। सब विकार दूर हो गए। मन में पूजा पाठ, साधना, भजन और सत्संग की इच्छा प्रबल हो उठी। तपोवन में मुनि पत्नियों के साथ वे सुखपूर्वक रहने लगीं। अभी आप सुन रहे थे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के लिखे उपन्यास भक्त ध्रुव का पंचम परिच्छेद, भक्ति पथ के पथिक ध्रुव, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज में।